हमने लास्ट क्लास में एन फैक्टर के बारे में बात किया है कि एन फैक्टर ऐसे हम निकालते हैं, कुछ particular redox reaction, non redox reaction, acid base reactions में हमने एन फैक्टर बहुत आसानी से बताया कि ये क्या बता रहा है, किस तरह से बता रहा है, ऑक्सीडेशन नंबर कैसे चेंज कर रहा है, उससे हम एन फैक्टर निकालते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं applications of N factor. Applications of N factor ये टॉपिक मैं कराना चाहता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको फिर एक बार रिवाइज कराना चाहूंगा। क्या एन फैक्टर आपको निकालने में कोई दिक्कत आ रही है, कैसे आप निकाल रहे हैं? नहीं। तो चलिए सबसे पहले इसकी एप्लीकेशन हम यूज करेंगे balancing of reactions. Balancing of reactions, अगर मैं बैलेंसिंग ऑफ रिएक्शन की बात करता हूं रेडॉक्स में, और मुझे कोई थ्योरेटिकल पेपर नहीं देना, मुझे बहुत ऑब्जेक्टिव सा पेपर देना है जिसके अंदर भी पूछा जा रहा है which of the following reaction is balance और नॉट बैलेंस। तो आप समझना कैसे हम देखते हैं। जैसे मेरे पास ये एक रिएक्टेंट है ए और एक रिएक्टेंट है बी, जो कि प्रोडक्ट बना रहे हैं सी और डी। क्या आप इस ए रिएक्टेंट का एन फैक्टर निकाल लेंगे? हाँ, आप निकाल लेंगे। क्या आप इसका एन फैक्टर निकाल लेंगे? हाँ, आप इसका एन फैक्टर भी निकाल लेंगे। इसका ए हो गया, इसका बी हो गया, निकाल लिया, दोनों का एन फैक्टर निकाल लिया। क्या अभी तक इनके कोफिशिएंट दिए होंगे? नहीं। तो एन फैक्टर निकालते वक्त आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। इसका कोफिशिएंट क्या रखना है आपको? वन, और इसका भी क्या रखना है? वन, क्योंकि जब है ही नहीं तो अभी तो क्या रहेंगे? One one. अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशंस करना है, इसका एन फैक्टर यहां जाएगा, इसका एन फैक्टर यहां जाएगा। तो कैसे आएगा? यहां आएगा N factor of B multiply by A plus N factor of A multiply by B और C plus D. So easy, कोई दिक्कत ही नहीं आई। अब इनके कॉफिशिएंट आपको हिट एंड ट्रायल से निकालना है, या आप ऑप्शन देखते हुए निकाल लोगे, आपका काम सेकंड्स में हो जाएगा। तो कोई भी रिएक्शंस इनके कॉफिशिएंट जो निकालने हैं आपको इन दोनों के, वो आप कोशिश यही करिए कि hit and trial with using options, आपका काम बहुत जल्दी होगा। मैं भी यही यूज करता हूं। तो आपको हिट एंड ट्रायल से यूज करना है by balancing of charge oblique atom. जैसे मुझे दिया जा रहा है K M N O four और F E C two O four, medium acidic है तो H plus भी होगा, और F E F E plus three में चेंज हो रहा है, M N M N O में चेंज हो रहा है, और K K प्लस में चेंज हो रहा है। बाकी इसके साथ जो सल्फेट है वो के टू एस ओ फोर है, तो वहाँ के टू एस ओ फोर आ जाएगा। वो सब चीज बात की है। आप इनके कॉफिशिएंट निकालना है तो इसका एन फैक्टर क्या होगा?
आप इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिख सकते हैं बिना कोई ज्यादा दिक्कत के, प्लस सेवन। सचिन लिख सकते हो कैसे? चार दो आठ, माइनस क्यों होंगे उधर जाएगा और माइनस प्लस सेवन, श्योर लॉक कर दूं। क्या यहां लिख सकते हो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? प्लस टू लिख सकते हो या नहीं लिख सकते? लिख सकते हो ऑक्सीडेशन। तो जब आप इसकी एन, एन फैक्टर निकालोगे तो कैसे निकालोगे? Seven minus two, seven minus two कितना हुआ? फाइव। और इसमें एम एन कितने एटम है? वन, एक है, तो आपको वन से ही मल्टीप्लाई करना है। तो ये आपके पास कितना आया? फाइव। एन फैक्टर कितना आ रहा है? फाइव। इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भी मुझे मालूम है के एम एन ओ फोर का एन फैक्टर कितना होता है? फाइव, एसिडिक मीडियम का में। K two C R two O seven का कितना होता है? सिक्स। याद ही रख लो क्योंकि यही दो काम आते हैं और कोई काम भी नहीं आता। नाउ नेक्स्ट, क्या इसका एन फैक्टर निकाल सकते हो आप? हाँ। एफ ई क्या है यहाँ पर? फेरस में प्लस टू से कितने में चेंज हो रहा है? प्लस थ्री में। तो डिफरेंस कितना हुआ? Three minus one, one multiply by iron की एटॉमिसिटी यहाँ पर क्या है? वन, ठीक है। तो थ्री माइनस टू वन है और वन मल्टीप्लाई बाय वन, वन आ गया। एक काम हो गया। क्या और भी कोई ऐसा एलिमेंट है जो ऑक्सीडाइज हो रहा है? हाँ। कार्बन की यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? C two O four minus two में प्लस थ्री, ऑक्सलेट में प्लस थ्री, और जो सी ओ टू में चेंज होता है ये, ये दिया जाएगा ये तो आपको। तो जब सी ओ टू में चेंज हो रहा है तो प्लस फोर में चेंज हो रही है, तो बताओ यहां पर कितना हुआ? थ्री माइनस फोर मॉड में मल्टीप्लाई बाय कार्बन की एटॉमिसिटी कितनी है? टू, सही है। तो इससे आपको यहां एन फैक्टर कितना मिल रहा है? वन प्लस टू थ्री। मुझे पहले ही मालूम है फेरस ऑक्सलेट का एन फैक्टर कितना होता है? थ्री, जबकि नॉर्मल, ऑक्सैलिक एसिड यानी आयरन की जगह H two C two O four लिख लूंगा तो कितना आएगा? टू, क्योंकि ये वाला फैक्टर नहीं आएगा। अब आप इसको बैलेंस करेंगे तो क्या हो जाएगा? थ्री यहां आएगा, फाइव यहां आएगा, three K M N O four plus five F E C two O four plus H plus, ये बैलेंस करने हैं हिट एंड ट्रायल से, बाकी सब हिट एंड ट्रायल से बैलेंस करते चले जाना और ऑप्शन की मदद ले लेना, बहुत आसानी है। जैसे यहाँ कितने कार्बन है? दस, कार्बन कहीं और नहीं दिख रहा तो यहाँ कोएफिशिएंट क्या आएगा? दस आएगा। और क्या होगा? यही होगा। ज्यादा से ज्यादा ये हो सकता है कि नीचे ऑप्शन में आपको ये सिक्स दिख जाए, ये टेन दिख जाए, ये फिफ्टीन दिख जाए, ये ट्वेंटी फाइव दिख जाए, कुछ भी नहीं दिक्कत है, होगा इसी रेशियो में थ्री रेशियो फाइव, वो तो फिक्स कर लिया आपने। तो आसान है या टफ है बैलेंसिंग ऑफ रिएक्शन? बहुत आसान है अगर ऑब्जेक्टिव है तो। सब्जेक्टिव होता तो थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है हिट एंड ट्रायल में, यहां तो वो भी नहीं रहा, ऑप्शन से देख लिया खट निकल गए आपके आंसर। क्यों? तो आप सोचो आपको कौन सी अप्रोच लेनी है।
ज्यादा टाइम लगेगा ही नहीं। आज अगर यही K two C R two O seven होता, समझना, plus H two C two O four होता और प्रोडक्ट वही बन रहे होते C O two plus C R two O three, ऐसे छोटे मोटे बहुत सारे प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाते हैं एसिडिक मीडियम है। क्या लग रहा है इसका एन फैक्टर क्या होगा? सिक्स, मैंने बता चुका, बता चुका हूं, प्लस सिक्स है प्लस थ्री, लेकिन दो क्रोमियम है, सिक्स। इसका एन फैक्टर कितना है? कितना है? टू या थ्री? टू है, बिल्कुल सही है, आप बिल्कुल सही है, टू। तो टू और सिक्स को आप, आप क्या करोगे? थ्री या वन लिख दे, क्यों सिक्स और थ्री और वन लिख दे, तो मेरे हिसाब से यहां पर क्या आएगा वन और यहां क्या आएगा थ्री, ये भी तो आंसर हो सकता है। उसके बाद हिट एंड ट्रायल से क्रोमियम, कॉपर, कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन सब बैलेंस हो जाएंगे, आपको बैलेंस इक्वेशन वैसे ही दिख जाएगी। हो सकता है इन दो से ही आपका एक ही आंसर आ रहा हो, ऑप्शन ऐसे ही तो देखते हैं अपन फटाफट फटाफट। हम एक ऐसा भी क्वेश्चन हो, अगर आप ऑब्जेक्टिव पैटर्न का टेस्ट दे रहे हो तो आपको ये बीस सेकंड में करना है, यहां टाइम बचाया जा सकता है, करें इसको। तो देखिए हमने बैलेंसिंग कर लिया, बैलेंसिंग हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। सेकंड जो इंपॉर्टेंट हम एप्लीकेशन बात कर रहे हैं एन फैक्टर की, वो है कि हम इक्विवेलेंट कंसेप्ट्स कैसे देखते हैं। तो हम हेडिंग डालें इक्विवेलेंट कंसेप्ट्स, हमारा अगला कंसेप्ट यही है कंसेप्ट्स, इक्विवेलेंट कंसेप्ट्स। तो हेडिंग डालेगी इक्विवेलेंट कंसेप्ट्स, इक्विवेलेंट कंसेप्ट्स। तो मैं आपको पहले तो लॉ ऑफ इक्विलिम, इक्विवेलेंट लिखा हूं, उससे पहले तो इक्विवेलेंट क्या होते हैं और मोल क्या होता है वो एक चीज को लेके चलना जरूरी है। मोल, एक तरफ मैं मोल चार्ट ले रहा हूं और एक तरफ मैं इक्विवेलेंट चार्ट ले रहा हूं। आप मुझे बताएं मोल को किससे रिप्रेजेंट करते हो? एन से। इक्विवेलेंट को आप करोगे एन ई क्यू से। किससे करोगे? एन ई क्यू से। एक मोल और एक N E Q. Sure, lock कर दें। दूसरा चीज, यहां मोल निकालने के लिए आप क्या निकालते हो? Weight divided by molecular weight. जबकि यहां इक्विवेलेंट निकालने के लिए आप क्या करोगे? Weight divided by equivalent weight. वहां मोलर वेट, यहां इक्विवेलेंट वेट। ठीक है, तो पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट। अगर आपको यहां पर मोल दिए, इक्विवेलेंट निकाल दिया बहुत आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। आ, कैसे निकाल, ये इक्विवेलेंट निकाल दिया आपने, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको मोलरिटी निकालनी है तो आप क्या करेंगे? मोल डिवाइडेड बाय वॉल्यूम करेंगे। जबकि यहां पर आपको नॉर्मलिटी निकालनी होती है और कैसे निकालते हैं? Equivalent divided by volume.
तो ये तीन आपके पास पैरामीटर हो गए। इन दोनों में बहुत अच्छा है कि मोलर कुछ रिजल्ट जो आपके पास आ रहे हैं कि आपको यहाँ ध्यान रखना है इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, molecular weight divided by N factor. N factor निकालना मैंने आपको पहले ही बता दिया पिछली क्लास में, तो ये आपके सामने आ, आ गया है। दूसरा इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे, डायरेक्ट मोल दिए हुए हैं तो mole multiply by N factor, यानी यहाँ एन फैक्टर डिवाइड हो रहा है जबकि यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है। और अगर नॉर्मलिटी निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, molarity multiply by N factor. निकाल लिया आपने, तो आप देखिए दो जगह तो आपके मल्टीप्लाई हो रहा है एन फैक्टर और एक जगह डिवाइड हो रहा है। कोई दिक्कत आ रही है समझने में? नहीं ना? पक्का पक्का, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल मैं करना चाहूँगा, जैसे मेरे पास के एम एन ओ फोर है प्लस ऑक्सैलिक एसिड है H two C two O four dot twice H two, इसको बोलेंगे हाइड्रेटेड, और अगर एच टू नहीं होगा तो क्या बोलेंगे, अनहाइड्रेटेड। तो hydrated oxalic acid, hydrated oxalic acid, और ये क्या है, K M N O four. K N K M N O four के साथ अगर आपको दिया जा रहा है हंड्रेड ग्राम, क्या दिया जा रहा है, हंड्रेड ग्राम, सही है। वॉल्यूम दिया जा रहा है किसके अंदर है, सॉल्यूशन के अंदर। पहले तो हंड्रेड ग्राम नॉर्मल के एम एन ओ फोर दे दिया, तो क्या आप मेरे को बता सकते हो के एम एन ओ फोर के इक्विवेलेंट क्या होंगे? अगर इक्विवेलेंट निकालना हो आपको तो कैसे निकालोगे आप? मुझे पता है क्या अच्छा लगता है, mole multiply by N factor. Equivalent निकालना है mole multiply by N factor, इससे फास्ट नहीं होगा, क्योंकि मोल कैसे निकालेंगे आप, यहाँ पर क्यों ऐसा क्यों कर रहे हैं, मोल निकालना आसान होता है। मोल कैसे निकालते हैं, weight divided by molar weight, hundred divided by, ये आपके पास एग्जांपल हो गया, molecular weight K M N O four, K M N potassium का थर्टी नाइन, एम एन का फिफ्टी फाइव, ऑक्सीजन का सिक्सटी फोर हो जाएगा, सोलह चौक सौ चौसठ। तो ये एक इक्विवेलेंट निकाल लिया आपने बहुत आसानी से, कहीं कोई दिक्कत आई निकालने में? इसके भी आपको हंड्रेड ग्राम दिए हुए हैं सपोज, तो बताइए यहां पर भी इक्विवेलेंट का फॉर्मूला तो वही रहेगा, mole multiply by N factor या वैलेंसी फैक्टर या एक्स फैक्टर, कुछ भी बोल दो आप चलेगा। एन फैक्टर अगर आप ले रहे तो यहां पर भी hundred divided by molar mass, oxalic acid पूरा शायद वन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा आपका मोलर मास, हाइड्रेटेड है ना, ठीक है। एन फैक्टर कितना है इसका, टू या थ्री या फोर या वन, याद रखो निकालने की जरूरत नहीं है, सीधा टू। फेरस ऑक्सलेट के लिए थ्री, तो यहां कितना हो जाएगा इक्विवेलेंट टू।
सही है? कोई यहां एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है और एन फैक्टर के एम एन ओ फोर का क्या होता है? फाइव, एसिडिक मीडियम है। तो आपका कितना अच्छा काम हो गया। लेकिन अब हमारे को ये बताना है कि किसके इक्विवेलेंट ज्यादा है या कम है, वो कैलकुलेशंस करेंगे। जिसके इक्विवेलेंट ज्यादा है वो ई आर रहेगा और जिसके इक्विवेलेंट कम है वो एल आर कहलाएगा। तो कंसेप्ट्स ऑफ इक्विवेलेंट पढ़ते हैं हम इसके बाद। पहले यहां तक उतार लो। तो यहां क्या है, फाइंड इक्विवेलेंट। तो ये बस इक्विवेलेंट निकालना बता रहा हूं मैं आपको कैसे निकालते हैं। अगर नॉर्मलिटी दी जाती तो वॉल्यूम भी देता हूं, तब आप कैसे निकालते हैं? नॉर्मलिटी मल्टीप्लाई बाय वॉल्यूम। क्या आपको एन फैक्टर की जरूरत होती? नहीं। आप देखो इक्विवेलेंट निकालने के लिए नॉर्मलिटी मल्टीप्लाई बाय वॉल्यूम, कहीं एन फैक्टर नहीं आ रहा, आ रहा है नहीं, नहीं आ रहा। लेकिन अगर आपको मोलरिटी दी जाती तो आपके पास और इक्विवेलेंट निकालना होता तो पहले क्या निकालते? Mole, M multiply by V, फिर उससे आप क्या निकालते हैं? एन फैक्टर। तो आपको एन फैक्टर की जरूरत पड़ती है इक्विवेलेंट निकालने के लिए। लिखें इसको। तो मैं आपके साथ वापस हूं, सामने हूं, ध्यान से सुनिएगा कि लॉ ऑफ इक्विवेलेंट हम कैसे देखते हैं, इसको समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है लॉ ऑफ इक्विवेलेंट। अगर कोई रिएक्शन है, बहुत इजी वे में मैं समझा रहा हूँ, एग्जाम्पल से समझाऊंगा तो ज्यादा अच्छा समझ में आएगा कि आपके पास के एम एन ओ फोर है और suppose F E C two O four है। मैं ये इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि इसके एन फैक्टर ऑलरेडी आप निकाल चुके हो, जो कि प्रोडक्ट बन रहा है। ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो सामने वाले का ऑक्सीडेशन करता है। इसका एन फैक्टर कितना है, यहां आएगा और इसका एन फैक्टर फाइव। यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं है, है क्या? नहीं है। तो अगर आप इनके कॉफिशिएंट जानते हैं, ध्यान से सुनिएगा, तो मोल के कंसेप्ट में आप कैसे बोलोगे कि इसके थ्री मोल रिएक्ट करेंगे, इसके कितने मोल से? फाइव मोल से। यह है मोल की डेफिनेशन, थ्री फाइव से करेंगे मोल। लेकिन इक्विवेलेंट में कैसे बोलते हैं हम, हमें कोई मतलब नहीं है इस कॉफिशिएंट से। इसका वन इक्विवेलेंट इसके कितने इक्विवेलेंट से करेगा? वन इक्विवेलेंट से करेगा। यह है लॉ ऑफ इक्विवेलेंट। यानी लॉ ऑफ इक्विवेलेंट क्या बोलता है? Same equivalent of reactant react to each other and generate same number of equivalent of product. तो एक बार और समझते हैं, यहाँ A mole of A plus B mole of B produce कर रहा है C mole of C plus D mole of D। मान लीजिए इसका वन इक्विवेलेंट है, रिएक्ट करेगा और इसका वन इक्विवेलेंट करेगा तो इसके कितने बनेंगे, जो कि शुरुआत में जीरो जीरो है, ये पूरा रिएक्ट करेगा और इसके भी वन इक्विवेलेंट बनेंगे और इसके भी वन इक्विवेलेंट बनेंगे। तो जब आपको इक्विवेलेंट दिए गए हैं सबके, तो क्या आपको ये कॉफिशिएंट की जरूरत है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। मोल दिए पड़ेंगे, जरूरत पड़ेगी।
तो लॉ ऑफ इक्विवेलेंट क्या कहता है, आप मेरी बात को ध्यान से सुनिए। पीआर का मतलब प्रोडक्ट, हेडिंग डाल दीजिए law of equivalent. Law of equivalent कहता है same number of equivalent of reactant react to each other and generate same equivalent of each product. ये आपके पास लॉ ऑफ इक्विवेलेंट हो गया। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, reactant which having high number of equivalent is LR और ER, ER। तो react, reactant which having low equivalent in chemical reactions is LR and reactant which having more equivalent is ER, excess reagent. ER का मतलब excess, excess reagent और LR का मतलब लिमिटिंग रिएजेंट। समझ में आ रहा है? तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अगर मेरे पास कोई रिएक्शन है, कोई भी रिएक्शन है और उसमें ये लिखा हुआ है इसके 10 मोल और इसके 15 मोल, क्या आप बता सकते हो कि कौन एलआर है और कौन ईआर है? नहीं ना, मैं भी नहीं बता सकता। लेकिन यहां लिखा है find LR, we can't say, we can't say, हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन अगर दूसरा एग्जांपल लिया जाए फाइंड एलआर और लिखा जाता है 10 इक्विवेलेंट और 15 इक्विवेलेंट, क्या आप बता सकते हो कि कौन एलआर है? हाँ, कौन है? ए, बिल्कुल सही है।
A is L R. ये लॉ ऑफ इक्विवेलेंट का फायदा है। और आपको ये भी मालूम हो जाएगा कि ये पूरा खत्म हो जाएगा, इसके जीरो इक्विवेलेंट बचेंगे, इसके कितने बचेंगे फाइव, और इसके कितने बने, बचेंगे प्रोडक्ट के दस, टेन। जितने भी प्रोडक्ट है सबके टेन टेन टेन। तो इक्विवेलेंट कंसेप्ट से क्वेश्चन करना आसान है, हाँ, लेकिन दिक्कत क्या होती है, एन फैक्टर निकालने में बहुत टाइम लग जाता है। तो अगर रिएक्शन बैलेंस है तो मोल फास्ट पड़ेगा आपको, और बैलेंस नहीं है तो आप देख लो आप एन फैक्टर कितना आसानी से निकाल लेते हो, फिर आपके लिए इक्विवेलेंट फास्ट हो सकता है। कोई समझ में आया मैं क्या कहना चाह रहा हूं? लिखें इसको।